हेगाईव वेलकम बैक टुमाई यूटूब चले लेट एक फॉभी चल तो हम लोगी स्टार्ट करने वाले एक न्यू गेम जिफका नाम है गौड अफ वार अभी कहीं स्टार्ट हो चुका है और इसकी स्टोरी चल रही है अभी आप लोग देखो इसकी स्टोरी काफी जादा बढ़ी स्टोरी है जो कि यह यह जो आप लोगों को सामने बंदा दिख रहे है इसका नाम है क्रेट होफ पता नहीं अभी इसको क्या हुआ है यह पेड़े को गले क्यों लगा रहे हैं में को बिल्कुल भी नहीं पता और यह काफी आदा भी गुफे में नजरा रहे हैं एक और एक और एक और ओ भाई यह तो एकी बार दो चार बार में तो पुरा कट गया तो यह क्रेट ओफ का पावार आप लोग देख रहे हो तो नाक खतरनाक बंदा क्रेट ओफ जिसकी कुलहारी की बात करें तो काफी जादा खतरनाक तो पता नहीं अभी यह काफी जादा गुफे में नजरा रहे हैं मिको तो अभी यह क्या करने वाले आगे कुछ पता नहीं क्योंकि मैं भी खिलने जा रहा हूँ यह गेम जिसका नाम है गौड अफ वार और आप लोग बने रहे हैं वीडियो में क्योंकि आपने वह को देखने भी आगे होता क्या है तो यह तो काफी अदक गुफे में अपना जो भी अपना हाथ में जो भी बांद रहे हैं यह बच्चा कौन है यह कोई नया बनना आ गया यह फैट फिसका बेटा है जिसका नाम तो मुझे नहीं पता बट यह इसका बेटा है ओ भाई क्या ही बेग्राउंड में क्या ही म्यूजिक चल दे आप लोग सूनो एक सेकेंड यह क्या है इतना भारी पेडिये के लिए उठा लिया मजाद चल रहे लग रहे उठा तो अभी हम लोगोगों को इस पेड को ले कि कहा जाना है यहाँ पे तो नदी सामने नदी दीख रहा है वह क्या ह बान्द कि अपना वहोग बारफुल बंदा यार इसको रफी फायद बांघ भान देंगे विद्ध आपना जो भी अपना बोट है इसको पानी में डाल जाबी और अब हम लोग भी बलाट है उसको तो यह बांद रहा है अभी हम लोग भी बैठ चुके है नौ में और ये बंदा भाई काफी जादा खतरनाक है यार एक ग्रेट आफ बहुत ही जादा पावर्फुल बंदा लग रहे मैं को तो भाई ये पेड़ कैफे जटके में केले उठा लिया यार ये पेड़ मतला इतना भारी पेड़ कैफे को या केले उठा खकता है बिल्कुल यहां पर अभी हम लोगों को रूपना है क्योंकि यहां पर आगे तो कोई जगह ही नहीं तो अभी यह पेड़ वापफ से अभी हमारे पाफ ही आ चुका और इसको फैद फे फिर उठाने वाला है कि इतना भारी दिख रहे हैसको कितना बड़ा पेड़ा है आखा आ पो इसकी बॉडी मतलब काफी यदा यह तो हाइटेड भी है और इसकी बॉड़ी काफी जाद अच्छे तो अभी हम लोगों को इसको ले के जाना अभी कुछ नहीं करना भाश इसके पीछे-पीछे चलना भी हम लोगों को यह एक फिकर यह क्या नजर आ रहा है सामने आप लोगों को बाइक काफी बहत्रीन माउंटेन नजर आ रहे में को तो सामने क्या यह विव एर गेम का कुछ भी बोलो काफी बढ़िया विव है कि हम लोगों को और कितना दूर जाना है कंब यह अच्छा ठीक ठीक अभी लोगों के घंद भर आचुके हैं सघ्वाथ यही अन्नि लोगों को घर है तो यह लकडी हम लोग कहाना बनाना लिए एक हम लोग यहाँ पे लगडी लेक्क्राइब अब इसको क्रेट फूरा काट रहा है और उसका बेटा कहां जा रहा है मैंको तो फैट फे अपने घर के अंदर जा रहा है एक फिकन यह सामने क्या रखा हुआ है केंडल वह यहां पर तो किफी की डैड बॉडी रखी हुई है यार इसकी मॉम की डैड बॉडी है मैं तो क्या ही फोच रहा था भी खाना बनाने के लिए लेकिन कि वह भाई इतनी फूरूम इतनी मतलब इमोशनल इस्टोरी स्टार्ट हो चुके दिए केंडल जला रहे है चारो पांचों एंजल जितने भी यहां पर केंडल है कि अब इसको इस ने जला दिये कि वह गाई लग काफी जादा इमोशनल स्टोरी फूरे में स्टार्ट हो चुकी है कि मुझे बिल्कुल भी नहीं पता था और मैं क्या बोलनों देख रहो आप लोग में मेरे को लगा कि खाना वना बनाने के लिए लोग लगड़ी लेकिन यार इसको इसकी बॉड़ी जलान है है ốiक्तiggers है यह एक से क्रेडुए मारी बालकिन व्सक्ति ने डराई दिया था में जयादा का तुना आगा बना है यार देखने को बिल्कुल भी डरन यह और इसके चैरे प्लकुल भी चिशता है कुल भी एकदम आफू नहीं इसके शेहरे पे देख रो इसका बेटा कितना रो रहे है काफी पावर्फुल बंद नहीं है जो कि यार माइन से भी और कि इसको भी थोड़ा फोड़ा थोड़ा सा दुख है मैं को ऐसे नजर आ रहे है कि अब तो इसने इसको उठाई लिया है कि वाफ्री अब इसको उठा लिया है जो कि इसके बीवी है इसकी बॉड़ी अभी तो अम लोग इसका चेहरा भी हम लोग देखे ही नहीं क्योंकि पूरा धका हुआ है अभी फैसे लोग उसी लकडी में इसको जलाएंगे हूं कि राफ है तोहां यहां पे पूरा कंप्रीट जो भी रहता है जो कंप्रीट हो रख लखाएंगा इसके बॉड़ी यहां पे मिसम हम लोगों को हलेट आना II कुछ नहीं अब यार फुरू में इतनी जाला इमोशनली स्टोरी स्टार्ट हो चुकी है अब मेरे मूँ पे कुछ लिकल ही नहीं रहे है यह सुकिन इसके बेटे ने क्या कर लिया नाइफ कितना गराम नाइफ है देख रहे हो इसके हाथ थोड़े फे जल चुके हैं भी पता नहीं इसके माइन में क्या चल रहा था इस ने क्या कर लिया कि क्रेट ओफ इसके हाथ में पट्टी बान अब है नाइफ बीफ को दे दी है भी रख ले भई रख ले काम आएगा क्योंकि अभी तेरी मम्मी भी नहीं अभी आगे चल कि तुरे को काफी अदा फाइट करना पड़ेगा काम आएगा विफ को अपने जे मेरे जहां भी रखना है वहां पर रख ले अब यह कहां जा रहे हैं फिर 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 अंदर चला गया अब यह आप लोग देख रहे हैं कितने गुफ़े में नजर आ रहे हैं पता नहीं बंदे को एक क्या हो जाता है इतने मतलब इतना इमोशनल यह तो भाई देख रहे हैं फिकार की मूड में आ गया लग रहे हैं कि अपना सब कुछ ले के आ गया अभी हम लोगों को जाना है फैसे हंटिंग के लिए तो गाइस इस वीडियो में इतना ही आगे मिलेंगे आपको और ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो में